दोस्तों आज के इस वीडियो का टॉपिक है अवैध कब्जा यानी कि Illegal Possession. दोस्तों बिहार में जमीन सर्वे का कार्य चल रहा है। इस बीच अवैध कब्जा को लेकर लोग काफी कंफ्यूज हैं। वे सोच रहे हैं कि भाई ये जो अवैध कब्जा वाला जो भूमि है, जो जमीन है, उसका सर्वे आखिरकार किस प्रकार होगा, किस व्यक्ति के नाम से होगा, जिसका रियल में हो उसके नाम से होगा, या जिसने कब्जा किया है उसके नाम से होगा, या फिर बिहार सरकार के नाम नाम से हो जाएगा। तो बहुत सारे यहाँ पर स्थितियां उत्पन्न हो रही थी, बहुत सारी प्रॉब्लम क्रिएट हो रहे थे। तो यहाँ पर कुल छह स्थितियां मैं लेकर आया हूं। अगर आप छह वो स्थिति को सही ढंग से समझ गए तो मुझे उम्मीद है कि अवैध कब्जा को लेकर सारे कंफ्यूजन आपका दूर होने वाला है। ओके, सर्वे में आखिरकार अवैध कब्जा वाला बीमारी को कैसे ट्रीट किया जाएगा, ये चीज आपको पूरा समझ में आने वाला है, इसीलिए आप अंत तक बने रहें, अंत तक बने रहें, ठीक है। सबसे पहले दोस्तों बात करता हूं मैं अवैध कब्जा के विषय में, यानी Illegal Possession के ऊपर, कि आखिरकार ये है क्या। देखिए, किसी व्यक्ति या व्यक्तियों का समूह या कोई संगठन द्वारा किसी अन्य व्यक्ति के जमीन या संपत्ति पर कब्जा करना, धावा बोलना, उसमें रहने लगना क्या कहलाता है? कब्जा कहलाता है। और ये अवैध रूप से है, क्योंकि वह जिस व्यक्ति के पास कागजात है वो वहां पर रह नहीं रहा है, उसका कब्जा नहीं है, किसी दूसरे व्यक्ति का है या समूह का है, तो ये क्या कहलाता है? अवैध कब्जा, Illegal Possession. या फिर मान के चलिए किसी व्यक्ति के पास कागजात है, उसके पास दस कट्ठा जमीन है, लेकिन बेचारा वो आठ कट्ठा में ही सिमट के रह जा रहा है और दो कट्ठा में जो उसके आसपास वाला जो समीपवर्ती जो रैयत है वो उस पर कब्जा किए हुए, तो ये भी हो सकता है। तो बहुत सारी स्थितियां हैं, यहाँ पर बारीकी से मैं चर्चा करूंगा, ठीक है, एकदम स्पष्ट होने वाला है। सबसे पहला कंडीशन यहाँ पर है कि दबंग व्यक्ति द्वारा कमजोर व्यक्ति के जमीन पर जबरदस्ती दखल कब्जा करने के पश्चात उस पर अपना दावा करने की स्थिति में, अगर कोई दबंग व्यक्ति है किसी कमजोर व्यक्ति को जो है दबा करके जो है उसके जमीन पर कब्जा कर लिया, तो ऐसी स्थिति में आखिरकार सर्वे में क्या होगा, किसके नाम से खाता खुलेगा? तो दोस्तों सिंपल सी बात है कि वैध दावेदार के नाम खाता खुलेगा। यानी कि देखिए एक चीज समझिए, जो सर्वे हो रहा है ना वो कागजात के आधार पर होगा। यानी अगर कोई व्यक्ति कोई जमीन है मान के चलिए, अगर उसका डॉक्यूमेंट वो दिखाता है और वो डॉक्यूमेंट जो है लीगल है, वैलिड है, तो वैसे कंडीशन में उस डॉक्यूमेंट के आधार पर ही जो है खाता खुलने वाला है। ओके, लेकिन एक चीज है भाई, जो डॉक्यूमेंट देगा, सबमिट करेगा, सही पाया गया तो खाता खुल जाएगा उसके नाम से या उसके वंशज के नाम से। ओके, लेकिन एक कैफियत का कॉलम होता है, एक कैफियत का कॉलम होता है खतियान में, वहां पर कब्जाधारी का नाम रहेगा। मतलब जिस व्यक्ति ने कब्जा किया है या जिन व्यक्तियों के समूह ने कब्जा कर रखा है, उस कैफियत कॉलम में जो है वहां पर उनका नाम रहेगा। ठीक है, एक चीज आप हमेशा के लिए नोट कर लीजिए कि ये जो सर्वे हो रहा है, विशेष सर्वेक्षण बिहार में जो हो रहा है या फिर कहीं भी सर्वे होता है, तो सर्वे के दौरान दखल दिलाने या फिर अगर कोई अवैध कब्जा किए है तो उसको हटाने के लिए नहीं होता है, इसको नोट कर लीजिएगा।
अगर कोई दखल कब्जा किए हुए है, मतलब अवैध कब्जा किए हुए है और सोचिएगा कि भाई सर्वे में उसे हटा दिया जाए, जो रियल कब्जेधारी है उसको जो है वहाँ पर एक ही कर दिया जाए, ऐसा नहीं होगा, सर्वे के समय में नहीं होगा। ये काम जो है सक्षम न्यायालय, सिविल न्यायालय का काम है, ये सर्वे डिपार्टमेंट का काम नहीं है। हालांकि कैफियत के कॉलम में जो वर्तमान स्थिति है, सर्वे में क्या होता है कि जो वर्तमान स्थिति बन रही है उसके आधार पर डॉक्यूमेंट को अद्यतीकरण कर देना, अपडेट कर देना, बस यही चीज है, नया नक्शा बना देना ताकि जो है उलझने ना बढ़े भविष्य में, है कि नहीं। तो दोस्तों यहां पर पहला कंडीशन क्लियर हो गया होगा। चलिए अब दूसरा कंडीशन पर आते हैं। दबंग व्यक्ति द्वारा अपने जमीन के सीमावर्ती, मतलब सटा हुआ, अगर कोई दबंग व्यक्ति है उसका जो सीमावर्ती वाला जो प्लॉट है वो समझिए कमजोर व्यक्ति है, दूसरे व्यक्ति के जमीन के पार्ट यानी कि भाग को दखल कर अपना दावा करने की स्थिति में, सिंपल सी बात है, मान के चलिए कि यहां पर ये जमीन है और ये जमीन दबंग व्यक्ति का है और इधर वाला बगल वाला जो है एक कमजोर व्यक्ति का है। अब क्या किया है, ये दबंग व्यक्ति जो है थोड़ा सा इस पर बढ़ चढ़ करके जो है प्लॉट को अपना लिया। तो ऐसे स्थिति में क्या होगा, ऐसे स्थिति में भी जो है दबंग व्यक्ति के नाम से खाता नहीं खुलने वाला है। किसके नाम से खुलेगा भाई, ये जो कमजोर व्यक्ति है उसके पास पेपर तो चेंज नहीं होगा। अगर दखल कर दिया है, कब्जा कर दिया है कोई दूसरा व्यक्ति, तो ऐसा नहीं ना कि पेपर पर भी कब्जा कर दिया है, पेपर तो है उतना का, तो भाई सर्वे में जो भी पेपर दिखाया जाएगा उसके आधार पर खाता खुल जाएगा, ठीक है। लेकिन कैफियत के कॉलम में जो है वही चीज कब्जाधारी का नाम रहेगा, जो कब्जा किए हुए जो दबंग व्यक्ति है, या फिर मान चलिए दबंग व्यक्ति नहीं ईमानदार व्यक्ति ही है, लेकिन वो अंदर से जो है बहुत खतरनाक है, वो भी कब्जा किया हुआ रह सकता है। या दबंग दबंग व्यक्ति का प्रयोग किया जा रहा है, ऐसा नहीं कि दबंग व्यक्ति ही केवल कब्जा करता है, बहुत ईमानदार व्यक्ति भी जो है अंदर से शैतान हो सकता है और वो भी कब्जा कर सकता है, ठीक है। और आपको पता नहीं चलेगा, जो अनपढ़ लोग हैं उनको उल्लू बना करके निकल जाएगा, ठीक है, ये भी हो सकता है। चलिए दोनों कंडीशन क्लियर हो गया, ठीक है। जो वर्तमान दशा है उसके आधार पर सर्वे होगी, ठीक है। अगर कोई कब्जा किए हुए है, अगर उसके पास पेपर नहीं है तो भाई कैफियत के कॉलम में उस कब्जेधारी का नाम लिखा जाएगा, बस सिंपल सी बात है। तीसरा कंडीशन है, यदि खतियान में किसी अन्य व्यक्ति विशेष का नाम हो, खतियान में किसी अन्य व्यक्ति विशेष का नाम हो और स्थल पर उसकी वंशावली से भिन्न व्यक्ति का कब्जा हो, किंतु कब्जाधारी के पास हस्तांतरण का कोई साक्ष्य नहीं हो, तो ऐसी स्थिति में उक्त भूमि का खाता किसके नाम से खुलेगा। मान के चलिए कोई जमीन है और वो जमीन उसके वंश में, जिसके नाम से जमीन था उसके वंशज में जो है वो जमीन काबिज नहीं है, ठीक है, कब्जा उसका वंशज नहीं किया, उसका वारिस नहीं किया हुआ है, कोई दूसरा व्यक्ति किया हुआ है और किसी भी तरह का उसके पास लीगल ट्रांसफरेबल सर्टिफिकेट नहीं है, ना ही वो दान में लिया है, ना ही वो खरीदा है, मतलब ऐसे कब्जा किए हुए है, मतलब वही ऊपर वाला जो कंडीशन है वह उसी टाइप का है, ठीक है। तो वैसे कंडीशन में क्या होगा, वैसे कंडीशन में भी वही होगा भाई, जिसका जमीन है, ठीक है, उसके नाम से, उसके वंशज के नाम से खाता खुलेगा और जो कब्जाधारी है कैफियत के कॉलम में चढ़ा दिया जाएगा। बस यही चीज है, ठीक है। यदि भूमि रैयती खाते की है तो प्रश्नानुसार खतियानी रैयत के वंशजों के नाम खाता खुलेगा और कैफियत कॉलम में दखलकार का नाम अंकित होगा, ठीक है। चलिए अब चौथा कंडीशन देखिए, अब भागेगा नहीं, अब सोचिएगा कि सर एक ही कंडीशन है, नहीं भाई और भी तरह तरह के कंडीशन है, इसको थोड़ा देख लीजिए। चौथा नंबर, अगर कोई रैयत के पास पांच डिसमिल का कागजात है, ओके, एक रैयत है उसके पास कितने डिसमिल का कागजात है, ये पांच डिसमिल का कागजात है, इतना ही का, ओके, लेकिन कब्जा दस डिसमिल पर है, मतलब समझिए कि इधर थोड़ा सा और बढ़ गया है और टोटल ये दस डिसमिल का कब्जा करके रखे हुए, पांच डिसमिल का पेपर है लेकिन कब्जा दस डिसमिल पर है, ठीक है। किसी रैयत के द्वारा, तो भाई अगर पांच डिसमिल का कब्जा है और मतलब कि पेपर है उसके पास, दस डिसमिल पर कब्जा किए हुआ है, इसका मतलब वो भी एक तरह का अवैध कब्जा है, सिंपल सी बात है, है कि नहीं। किसी रैयत के द्वारा उक्त भूमि पर आपत्ति दाखिल नहीं की गई है। अब क्या है कि जो दस डिसमिल पर ये रैयत जो काबिज है ना, अगल बगल के कोई भी रैयत द्वारा जो है आपत्ति दर्ज नहीं की गई है, किसी प्रकार का जो है मतलब ये केस वगैरह या किसी प्रकार का प्रॉब्लम क्रिएट नहीं हुआ है, ठीक है, लोग आवेदन नहीं किए हैं कहीं पर भी, तो वैसे कंडीशन में क्या होगा, तो दस डिसमिल का खाता किस रैयत के नाम से खोला जाएगा ये पूछा गया है। तो आखिरकार जब ऐसा नहीं हुआ है, अगल बगल के लोग आपत्ति दर्ज नहीं किए हैं, तो ऐसे कंडीशन में ये दस डिसमिल का जमीन आखिरकार होगा क्या, क्योंकि इसके पास तो भाई जो रैयत है उसके पास पांच ही डिसमिल का कागजात है। तो देखिए यहाँ पर देखिए क्या है, पहले सरजमीन पर जांच की जाएगी, चौहद्दी के आधार पर किया जाएगा, ठीक है। अगर प्लॉट दस डिसमिल पर बना हुआ है तो प्रस्तुत किए गए प्रमाण के आलोक में अमीन से मापी प्रतिवेदन की माप मांग किया जाएगा। जो अमीन है वहां पर मापी करेंगे और अमीन प्रतिवेदन जो होता है वो मांगा जाएगा, ठीक है। जो उच्च अधिकारी है, जो कानूनगो वगैरह है, उनसे मांगा जाएगा, वो मांगेंगे अमीन से, ठीक है, जिसमें चौहद्दी का विवरण जो है स्पष्ट रहेगा। बचे पांच डिसमिल जमीन पर अगर सरजमीन है तो अलग प्लॉट बनाकर राजस्व प्रमाण की मांग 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 करेंगे। मतलब कि इस व्यक्ति के द्वारा अगर कब्जा किया हुआ है दस डिसमिल पर, पांच ही डिसमिल का पेपर है, तो क्या होगा कि भाई पांच डिसमिल इसको निकाल दिया जाएगा और अलग एक प्लॉट बना दिया जाएगा। अब उस प्लॉट का कागजात मांगा जाएगा, जो दस डिसमिल पर जो कब्जा किए हुए था उसका कागजात मांगा जाएगा। अगर नहीं देगा ये व्यक्ति, क्योंकि उसके पास पांच ही डिसमिल का देगा कहां से, अगर नहीं देता है तो वैसे कंडीशन में इस जमीन का जो सर्वे है वो बिहार सरकार के नाम से हो जाएगा, बिहार सरकार के नाम से, और कैफियत के कॉलम में इसी कब्जाधारी का नाम रहेगा। ओके, अब यहाँ पर समस्या खड़ी होगी। आप कहिएगा कि अब कैसे क्या होगा अगर बिहार सरकार के नाम चला जाएगा तो फिर वह उस व्यक्ति को हटाना दिया जाएगा। तो ये सिविल न्यायालय का काम है, सक्षम न्यायालय का काम है, ठीक है, ये अलग हिस्सा है। अभी जो वर्तमान स्थिति है उसके आधार पर सर्वे होनी है, बस इसको आपको नोट करके रखना है, ठीक है। तो वही चीज़ है, राजस्व प्रमाण की माप करेंगे। अगर रैयत द्वारा कोई प्रमाण प्रस्तुत नहीं किए जाते हैं तो खाता बिहार सरकार के नाम से प्रविष्ट करेंगे, बस सिंपल सी बात है। चलिए यहाँ पर पांचवा नंबर, पांचवा नंबर में क्या है, कई रैयत अपना खतियान प्रस्तुत करेंगे कि जमीन मेरी है, दखल किसी दूसरे व्यक्ति द्वारा किया गया है, अतः मुझे दखल दिलवा दिया जाए। कोई व्यक्ति बोलेगा कि सर खतियान मेरा पास है, लेकिन क्या है ना कि दखल फलाना व्यक्ति किया हुआ है, हमको दखल दिलवा दीजिए, मेरा पास सारा डॉक्यूमेंट है। हम दोस्तों आपको पहले बता दिए हैं कि सर्वे जो हो रहा है आपको दखल दिलाने के लिए नहीं हो, हो रहा है, ये अलग डिपार्टमेंट का काम है क्या, ठीक है। तो वही चीज़ यहाँ पर लिखा गया है, भूमि सर्वेक्षण के दौरान दखल दिलाने की कार्रवाई नहीं होती है, यह सक्षम न्यायालय सिविल न्यायालय का कार्य है। खाता रैयत द्वारा प्रस्तुत कागजात के आधार पर विधिवत खोलने की कार्रवाई होगी और कैफियत कॉलम में दखलकार का नाम रहेगा, बस सिंपल से एक ही चीज़ है। छठा नंबर, ठीक है, किसी रैयती भूमि पर किसी व्यक्ति विशेष द्वारा भूमि के कोई भाग या अंश भाग होना चाहिए, भूमि में दुर्गहु होता है, ठीक है, कहीं कहीं पर स्पेलिंग मिस्टेक है उसको नजरअंदाज कीजिएगा, ठीक है, ओके। अंश भाग पर हनुमान जी की मूर्ति स्थापित कर दिया गया है एवं रैयत द्वारा न्यायालय में वाद दायर कर दिया गया है, तो खाता खुलेगा या नहीं। देखिए मान के चलिए कोई जमीन है और उस जमीन पर कोई मंदिर बन गया, मस्जिद बन गया या कोई भी ऐसा सार्वजनिक स्थल बन गया एक तरह से, और वो जो है जिसका ज़मीन था वो व्यक्ति जो है न्यायालय में जो है वाद यानी कि केस दायर कर दिया है। वैसे कंडीशन में क्या होगा, तो जिस रैयत की भूमि है उसके नाम से खाता खुलेगा, ये सिंपल सी बात है। परंतु कैफियत कॉलम में जो मूर्ति है अथवा जो मंदिर का जिक्र है, ठीक है, वो तो वहां पर करना ही होगा और वो किया जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ है, ओके। तो सर मुझे उम्मीद है कि दखल कब्जा संबंधित यहाँ पर जो छः पॉइंट मैं लाया, इससे आपको पूरा जो है माइंड वॉश हो गया होगा कि भाई दखल कब्जा की स्थिति में आखिरकार सर्वे में क्या होने वाला है। और मुझे उम्मीद है कि आपको इससे रिगार्डिंग जो है किसी प्रकार की कंफ्यूजन नहीं होगी। अगर होता है तो कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, अब मिलेंगे अगला वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।